हेलो गाइस, स्वागत है एक और नई वीडियो में। आज हम लोग बात करने वाले हैं sbi cap securities के बारे में, जो कि एसबीआई बैंक की ही एक सब्सिडरी है। अब एसबीआई बैंक का नाम किसने नहीं सुना होगा, इनके ब्रांचेस हर एक शहर और गांव में अवेलेबल हैं और बहुत सारे लोग एसबीआई बैंक पर बहुत ज़्यादा भरोसा भी करते हैं। लेकिन क्या उन्हें भरोसा sbi cap securities पर भी करना चाहिए? क्या एसबीआई बैंक जितनी अच्छी सर्विसेज देती है वो सर्विसेज आपको sbi cap securities में भी देखने को मिलेगी, या कस्टमर सर्विसेज से लेकर brokerage चार्जेस तक क्या क्या चीज़ें हैं जो आपको sbi cap securities में देखने को मिलेगी? इस पूरे वीडियो में हम हर एक टॉपिक पे बात करेंगे और लास्ट में आपको कंक्लूजन भी देंगे कि एक नॉर्मल इन्वेस्टर या फिर ट्रेडर के लिए ये सही रहेगा या फिर नहीं। sbi Securities की शुरुआत 2006 में हुई थी और अभी तक इनके क्लाइंट्स की संख्या तीन लाख उनतीस हजार निन्यानवे तक पहुंच गई है और ये अभी के टाइम में इंडिया के टॉप टेन स्टॉक ब्रोकर्स की लिस्ट में आती है। और अभी के टाइम तक यानी कि 2021 तक इंडिया के 115 से भी ज्यादा शहरों में इनके ब्रांचेस पहुंच चुके हैं और इनके हजार से भी ज्यादा फील्ड फोर्स एजेंट्स काम करते हैं जो कि सर्विसेज आपको घर घर तक पहुंचाते हैं। और सर्विसेज की बात करें तो ये हर एक तरह के ट्रेडर या फिर इन्वेस्टमेंट तक अपनी सर्विसेज पहुंचाते हैं, जैसे कि रिटेल इन्वेस्टर हो गए या फिर इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर हो गए या फिर एच एन आई इन्वेस्टर हो गए या फिर एन आर आई इन्वेस्टर्स हो गए, हर एक कोई अपनी सर्विसेज पहुंचाते हैं। इसके अलावा sbi Securities में आपको थ्री इन वन अकाउंट भी देखने को मिलेगा, जिसमें कि आपका डीमैट अकाउंट, आपका ट्रेडिंग अकाउंट और आपका बैंक अकाउंट तीनों लिंक रहता है। इनके बहुत ही अच्छी खासी ऐप भी है, S B I smart mobile app या फिर योनो ऐप आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगी, जो कि काफी अच्छे सर्विसेज देती है। इसके अलावा यहाँ पे आपको डीमैट और रिसर्च एडवाइजरी सर्विसेज भी मिल जाएंगे। तो अगर कुल मिलाकर कहा जाए तो एसबीआई बैंक का एक सब्सिडरी होने के नाते यहाँ पर आपको काफी अच्छी खासी सर्विसेज मिलती है, जो कि आपको नॉर्मल फुल सर्विस ब्रोकर में देखने को नहीं मिलेंगी। अब यहाँ तक हम आ गए हैं तो हम अकाउंट के चार्जेस की भी बात कर लेते हैं, क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और देखते हैं कि इसमें अकाउंट चार्जेस आपको कैसे कैसे देखने को मिलती है। अगर आप sbi Securities में डीमैट अकाउंट खुलवाते हैं तो आपको कोई भी चार्ज नहीं देना पड़ेगा, लेकिन अगर आप ट्रेडिंग अकाउंट खुलवाते हैं तो उसके लिए आपको एट हंड्रेड फिफ्टी रुपीज पे करने पड़ेंगे, जो कि ऑब्वियसली काफी ज्यादा है अगर बाकी ब्रोकर से कंपेयर किया जाए तो। इसके अलावा अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस की बात करें तो डीमैट amc चार्जेस आपको रुपीज थ्री फिफ्टी देने पड़ते हैं पर ईयर और ट्रेडिंग amc चार्जेस के लिए आपको कोई भी चार्ज नहीं देना पड़ता, फ्री रहता है ये। अब बात करते हैं प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज की जो आपको sbi cap securities provide करती है। यहाँ पर आपको मिलेगा equity trading, currency trading, options, futures, mutual funds, forex, banking, SIP और इंश्योरेंस। तो यहाँ पर एक काफी वाइड रेंज की सर्विसेज मिल जाती है, लेकिन यहाँ पर आपको कमोडिटी ट्रेडिंग की फैसिलिटी नहीं मिलती। अब बात करते हैं brokerage चार्जेस की। sbi cap securities में आपको क्या क्या सेगमेंट में कितने चार्जेस लगते हैं। शुरुआत करें इक्विटी डिलीवरी ट्रेडिंग से, तो यहाँ पर आपको पॉइंट फाइव परसेंट चार्ज लगता है। इक्विटी इंट्राडे ट्रेडिंग में पॉइंट जीरो एट परसेंट चार्ज लगता है। कमोडिटी ऑप्शंस के यहाँ पर ट्रेडिंग नहीं रहती है। इक्विटी फ्यूचर्स ट्रेडिंग में आपको पॉइंट जीरो थ्री परसेंट से लेकर पॉइंट जीरो फाइव परसेंट तक लगता है। इक्विटी ऑप्शंस ट्रेडिंग में रुपीज़ फिफ्टी पर लॉट लगता है। करेंसी फ्यूचर्स ट्रेडिंग में पॉइंट जीरो टू परसेंट रहता है।
करेंसी ऑप्शंस TRADING में रुपीज़ ट्वेंटी पर लॉट रहता है। Minimum brokerage rupees ten per transaction रहता है। और अगर आपको SBI cap securities में ट्रेड करना है तो आपके अपने डीमैट अकाउंट में मिनिमम ट्वेंटी फाइव थाउजेंड यानी कि यहाँ पर margin money rupees twenty five thousand रहता है। तो जनरली अगर डिस्काउंट ब्रोकर्स की बात करें तो वहाँ पर इतने ब्रोकर चार्जेस नहीं लगते, लेकिन SBI cap securities में आपको काफ़ी ज़्यादा ब्रोकर चार्जेस लगते हैं। अब इसके अलावा भी कुछ और चार्जेस होते हैं जिन्हें हिडन चार्जेस या फिर अदर चार्जेस कह सकते हैं। ये चार्जेस भी आपको जान लेने चाहिए। जैसे ट्रांजैक्शन चार्जेस आपको point zero zero three eight four percent लगता है टोटल टर्नओवर का। एस टी टी चार्ज लगता है point zero one two six percent total turnover का। सेबी टर्नओवर चार्ज रहता है point zero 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 two percent total turnover का। स्टैम्प ड्यूटी चार्ज होता है वो अलग अलग स्टेट का अलग अलग रहता है, जो कि बहुत ही मिनिमल रहता है। जीएसटी चार्ज आपको लगता है एटीन परसेंट, जो कि brokerage plus transaction charge, इन दोनों चार्जेस को मिला दें तो उसका एटीन परसेंट लगता है। अब इसके अलावा भी कुछ अदर चार्जेस होते हैं जो आपको SBI cap securities में लगते हैं, ये आपको लग भी सकते हैं नहीं भी लग सकते हैं, वो आप पर डिपेंड करता है। जैसे कि डीमटेरियलाइजेशन, अगर कोई भी इन्वेस्टर डीमटेरियलाइजेशन के लिए रिक्वेस्ट करता है तो उसके बाद उसको पर सर्टिफिकेट पाँच रुपीज़ और पर रिक्वेस्ट थर्टी फाइव रुपीज़ पे करना पड़ता है। इसके अलावा रीमटेरियलाइजेशन, यानी कि अगर आप किसी भी ऑनलाइन सर्टिफिकेट को फिजिकल फॉर्म में निकलवाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको rupees thirty five per request plus rupees ten per hundred securities या फिर flat fee rupees ten per certificate, इन दोनों में से जो ज़्यादा लगेगा वही आपको चार्ज किया जाएगा। इसके अलावा प्लेजिंग के चार्ज होते हैं टोटल वैल्यू का पॉइंट जीरो टू परसेंट या मिनिमम रुपीज़ ट्वेंटी फाइव, इनमें से जो ज़्यादा होगा वही चार्ज किया जाएगा। इसके साथ साथ C D S L charge भी लिया जाएगा। अगर SBI cap securities counter party होती है, अगर ये काउंटर पार्टी नहीं होती तो आपको टोटल वैल्यू का पॉइंट जीरो फोर परसेंट या फिर मिनिमम रुपीज़ फिफ्टी, इनमें से जो ज़्यादा होगा प्लस C D S L charge वो चार्ज किया जाएगा। I hope आपको सारे ब्रोकर चार्जेस समझ में आ गए होंगे या फिर अदर चार्जेस। अगर इसमें भी आपको कोई प्रॉब्लम है या फिर किसी तरह का डाउट है जो आपको समझ में नहीं आया हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अब SBI cap securities में आपको किस किस तरह के research एडवाइजरी और स्टॉक टिप्स मिलते हैं। यहाँ पर आपको फंडामेंटल रिपोर्ट्स मिलते हैं, research रिपोर्ट्स मिलते हैं, कंपनी रिपोर्ट्स मिलती है, एनुअल रिपोर्ट्स मिलती है, कंपनी स्टॉक रिव्यूज मिलती है, आईपीओ रिपोर्ट्स मिलती है, टॉप पिक्स मिलती है, मंथली रिपोर्ट्स मिलती है, वीकली रिपोर्ट्स। इसके अलावा आपको ऑफलाइन एडवाइजरी भी मिलती है। इसके अलावा आपके लिए पर्सनली रिलेशनशिप मैनेजर भी मिलता है। तो इतने सारे यहाँ पर आपको research और एडवाइजरी मिलती है। अब TRADING प्लेटफॉर्म्स की बात करें तो SBI cap securities में आपको चार अलग अलग तरह के TRADING प्लेटफॉर्म्स मिलते हैं। यहाँ पर आपको वेब बेस्ड TRADING platform मिलता है जो कि है SBI smart portal, desktop trading software मिलता है SBI smart express, website trading मिलता है SBI smart light. इसके अलावा आपको मोबाइल ऐप मिलता है SBI smart mobile app. SBI smart portal जो कि इनकी वेब बेस्ड TRADING platform है, यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर्स देखने को मिलते हैं। पहली बार लॉगिन करने पर आपको बेसिक विजेट्स मिलते हैं जैसे कि market information, current index, snapshot, market winners, portfolio और भी बहुत सारे विजेट्स मिलते हैं। ट्रेड नाउ के बटन पे क्लिक करके आप इजीली यहाँ पर ट्रेड भी कर सकते हैं एनएसई और बीएसई के थ्रू। और इसके अलावा आपको बहुत सारे ऑप्शंस भी मिलते हैं प्रोडक्ट के, जैसे कि इंट्राडे TRADING, डिलीवरी TRADING Value plus quantity, order type, limit order, market order, stop loss और भी बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे मिल जाते हैं। एक फुल सर्विस ब्रोकर होने के नाते यहाँ पर आपको कई सारी चीज़ें रेगुलरली मिल जाती हैं, जैसे कि टेक्निकल एंड बेसिक टिप्स मिल जाती है, रिपोर्ट्स ऑफ रिसर्च मिल जाती है, रिकमेंडेशंस एंड एनालिसिस मिल जाती है। अब SBI cap securities के SBI smart app की बात करते हैं। इस ऐप को प्ले स्टोर पर 5 लाख से ज़्यादा लोगों ने डाउनलोड किया है और सिर्फ 2.7 रेटिंग्स मिली है, जो कि इंडस्ट्री एवरेज रेटिंग्स के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा कम है। इसके फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको कई सारे फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि कस्टमर्स लाइव कोट्स और मैसेजेस देख सकते हैं, ट्रेड प्लेस करने में ज़्यादा समय नहीं लगता, कोई भी ट्रेडर एक सिंगल एप्लीकेशन पे अपने पेंडिंग ऑर्डर को स्क्वायर ऑफ कर सकता है या कैंसिल भी कर सकता है। कस्टमर्स अपने खुद के पर्सनलाइज्ड मार्केट वॉच बना सकते हैं, ट्रेडेड स्टॉक्स का पोजीशन या फिर ऑर्डर स्टेटस को कंफर्म भी कर सकते हैं, एक सिंगल एप्लीकेशन पर एनएसई और बीएसई के लाइव मार्केट्स को ट्रैक कर सकते हैं। बहुत ही गहराई से यहाँ पर स्टॉक रिकमेंडेशन और टिप्स मिलती है। इसके अलावा भी बहुत सारे यहाँ पर फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं, बट फिर भी ओवरऑल इंटरफेस के हिसाब से अगर देखा जाए तो यहाँ पर इनको रेटिंग्स बहुत ही ज़्यादा कम मिली है। इसका मतलब ये ऐप उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, इनको यहाँ पर काम करना चाहिए। margin या फिर लेवरेज या फिर एक्सपोजर की बात करें तो यहाँ पर आपको सिर्फ दो सेगमेंट में margin मिलता है। इक्विटी डिलीवरी जिसमें आपको 2 टाइम्स margin मिलता है, वो भी इंटरेस्ट के साथ। इक्विटी इंट्राडे जिसमें आपको 5 टाइम्स तक margin मिलता है। अब SBI cap securities का कस्टमर सपोर्ट की बात करें तो यहाँ पर आपको डेडिकेटेड डीलर मिलता है, ऑफलाइन TRADING मिलती है, ऑनलाइन TRADING में मिलती है, 24/7 सपोर्ट मिलता है, ईमेल सपोर्ट मिलता है, चैट सपोर्ट यहाँ पर आपको नहीं मिलता, याद रखिएगा। टोल फ्री नंबर मिलता है जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। इसके अलावा यहाँ पर आपको ऑफलाइन हेल्प मिलता है जो कि 225 ब्रांचेस की तरफ से रहता है। अब SBI cap securities के कंप्लेंट्स और फीडबैक को देखें तो 2020 के साल लॉन्च की गई है बीएसई में 196 कंप्लेंट्स और उनमें से रिजॉल्व की गई है 153 कंप्लेंट्स। एनएसई में लॉन्च करी गई है 218 कंप्लेंट्स, जिनमें से एनएसई के 200 कंप्लेंट्स को रिजॉल्व किया गया है। फाइनली हम लोग आते हैं SBI cap securities के एडवांटेज और डिसएडवांटेज पे, क्या क्या यहाँ पर फायदे और क्या क्या नुकसान देखने को मिलता है। तो सबसे पहले यहाँ पर प्रोज की बात करते हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पूरे देश की सबसे बड़ी बैंकिंग कंपनी है और ये सबसे ज्यादा ट्रस्टेड भी है, इसलिए आपको SBI cap securities में भी ट्रस्ट मिलेगा। यहाँ पर ये SBI cap securities एक फुल सर्विस ब्रोकर है, इसलिए यहाँ पर एक wide range of financial service देखने को मिलती है। इसके अलावा SBI cap securities में आपको 3 इन 1 अकाउंट मिलता है, जिसमें आपका Demat Account, TRADING account और बैंक अकाउंट तीनों ज्वाइंट रहता है। म्यूचुअल फंड्स, आईपीओ और बॉन्ड्स में आप INVESTMENT भी कर सकते हैं। इसके TRADING प्लेटफॉर्म्स आपको फ्री में यूज करने को मिलते हैं। इसके अलावा अलग अलग शहरों में इनके 225 ब्रांचेस भी हैं। हर एक कस्टमर्स को रिसर्च रिपोर्ट्स और एनालिसिस मिलती है। अब यहाँ पर आता है कॉन्स पे, क्या क्या नुकसान आपको देखने को मिलता है। वैसे तो ज़्यादा नुकसान नहीं है। सबसे पहला नुकसान ये है कि यहाँ पर आपको brokerage काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है अगर बाकी स्टॉक ब्रोकर से कंपेयर किया जाए तो। दूसरा नुकसान ये है कि आपको कॉल एंड ट्रेड के लिए एक्स्ट्रा टेन रुपीज़ पर कॉल देना पड़ता है। पहले थर्टी कॉल्स यहाँ पर फ्री रहते हैं, उसके बाद आपको टेन रुपीज़ पर कॉल देना पड़ता है। तो खैर ये रहे सारे पॉइंट्स, हमने हर एक पॉइंट को कवर कर लिया है SBI cap securities के बारे में और जितना भी रिव्यू था, जितना भी एनालिसिस था, सारा डेटा हमने आपको इस एक वीडियो में दे दिया। क्या लगता है आपको SBI cap securities आपके लिए एक अच्छा ब्रोकर है? इसका जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। इसके अलावा पूरे वीडियो से कोई भी पार्ट आपको समझ में नहीं आया हो या फिर किसी तरह का डाउट हो, वो भी आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।
आपको हर एक सवाल का जवाब मिल जाएगा। ऐसे और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को विजिट जरूर कीजिए और सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।